यूपी के CM yogi adityanath ने रविवार सुबह हैदराबाद के चारमीनार इलाके में स्थित श्री भाग्यलक्ष्मी मंदिर में पूजा अर्चना की। बीजेपी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की दो दिन की बैठक में भाग लेने के लिए वो हैदराबाद में है। कड़ी सुरक्षा के बीच सीएम योगी चारमीनार क्षेत्र में स्थित इस मंदिर में पहुंचे। वहां बड़ी संख्या में बीजेपी कार्यकर्ता मौजूद थे। इससे पहले पार्टी कार्यकारिणी की बैठक में योगी ने कहा कि यूपी विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने अपनी ऐतिहासिक जीत से कई अंधविश्वास तोड़ दिए हैं। तमाम मिथकों को धूल धूसरित करते हुए पार्टी ने दोबारा सरकार बनाई है। अब पीएम मोदी के नेतृत्व में एक भारत श्रेष्ठ भारत की परिकल्पना साकार हो रही है। तो देखिए, हैदराबाद में CM yogi adityanath की अगर बात की जाए तो देखिए वो कल ही पहुंच चुके थे, क्योंकि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की वहां पर बैठक हो रही है। आज दूसरा दिन है और इस बीच अगर दूसरे दिन की बात की जाए तो आज चारमीनार के श्री भाग्यलक्ष्मी मंदिर CM yogi adityanath पहुंचे सुबह और उनके द्वारा यहां पर पूजा अर्चना की गई। भारी सुरक्षा व्यवस्था वहां पर रही इस दौरान जितनी देर भी CM yogi adityanath इस मंदिर में मौजूद रहे। और दूसरी तरफ अगर बात करें तो देखिए 18 साल बाद हैदराबाद में इस बैठक का आयोजन किया गया है। कई मायनों में ये बैठक महत्वपूर्ण मानी जा रही है। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन भी है। अगर कल की बात की जाए, बैठक में कई चीजों का जिक्र CM yogi adityanath ने किया। उन्होंने कहा कि अगर इससे पहले चुनावों की बात की जाए तो बीजेपी पार्टी ने कई मिथकों को तोड़ा है, कई अंधविश्वास को तोड़ा है। तो ज्यादा जानकारी के साथ ओम पांडे हमारे संवाददाता इसी खबर पर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सीधा रुख ओम का करेंगे और जानकारी लेंगे। ओम, CM yogi adityanath की तस्वीरें हम देख रहे हैं। सुबह मंदिर पहुंचे वो और भारी सुरक्षा व्यवस्था इस दौरान वहां पर मौजूद रही। जानकारी इसको लेकर बैठक का आज दूसरा दिन है। कल ही CM yogi adityanath hyderabad पहुंच चुके थे। भाग्यलक्ष्मी मंदिर की पूजा की तस्वीरें हम देख रहे हैं वहां पर। जानकारी इसको लेकर क्या कुछ अपडेट?
प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath जो है वो हैदराबाद में कार्यकारिणी बीजेपी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में कल वो पहुंच चुके हैं। और ऐसे में अगर बात करें जो दो दिवसीय राष्ट्रीय कार्यकारिणी की ये बैठक है, इसमें देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, उमा भारती, नितिन गडकरी, इस, इसके साथ साथ बात करें तो जेपी नड्डा और राष्ट्रीय कार्यकारिणी के जो शीर्ष के नेता हैं वो सभी जो है इस राष्ट्रीय कार्यकारिणी के बैठक में हिस्सा ले चुके हैं, भाग ले चुके हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये बैठक भारतीय जनता पार्टी की लगभग आठ साल बाद जो है हो रही है। इसके पहले जो है बात करें तो ये बैठक जो है वो हुई थी। इसके पहले अगर बात की जाए तो ये बैठक अपने आप में जिस तरह से महत्वपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि इसमें कई ऐसी चीज़ें हैं जिनको लेकर के आज बैठक का दूसरा दिन है और कल जहां इस बैठक की शुरुआत जो है वो भारतीय जनता पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जेपी नड्डा ने बैठक की शुरुआत की थी और आज जब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है लगभग दो बजे के बाद वो अपना जो संगठन है राष्ट्रीय कार्यकारिणी का उसको संबोधित करेंगे, तो समझा जा सकता है कि ये बैठक अपने आप में महत्वपूर्ण है। और कल जिस तरह से जेपी नड्डा ने इस बैठक के माध्यम से कई ऐसी बातें हैं जो कही थी भारतीय जनता पार्टी के विषय में, साफ तौर से उन्होंने कई ऐसी योजनाएं हैं जिनको गिनाया था और साफ इसके साथ साथ उन्होंने चाहे कोविड काल हो या इसके साथ साथ राशन देने की सुविधाएं हों या तमाम ऐसी बातें हैं जो भारतीय जनता पार्टी शासन काल में जो है की गई हैं, आम जनमानस को किस तरह से जो है सहयोग करने की बात हो या सबसे बड़ी बात है कि जो निचले पायदान के व्यक्ति हैं उनको कैसे जो है भारतीय जनता पार्टी जो है वो मदद कर सकती है या किस तरह से लगातार मदद कर रही है, इसको लेकर उन्होंने कहा। तो दूसरी तरफ परिवारवाद को लेकर भी उन्होंने बड़े सवाल खड़े किए। भारतीय जनता पार्टी में परिवारवाद या विपक्ष जो तरह परिवारवाद चलाता है वो यहाँ पर कहीं जगह नहीं है। ऐसी तमाम ऐसी बातें जो भारतीय जनता पार्टी के लिहाज से, उनकी पार्टी के लिहाज से कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण है, उनको गिनाने का काम जो है वो कल जेपी नड्डा ने कहा। तो आज जिस तरह से ये बैठक जो है वो जब शुरू होगी तो इस बैठक की बात कही जाती है, इस बैठक में देश के प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री, गृह मंत्री और राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और uttar pradesh के मुख्यमंत्री yogi adityanath सहित तमाम जो देश के भारतीय जनता पार्टी के दिग्गज नेता हैं वो इस बैठक में जो है वो शामिल शामिल हुए हैं। तो कहीं ना कहीं जब आज एक तरफ जहां इस पूरे बैठक की बात करें तो जहां ये बैठक इस बैठक में तमाम बातों पर निष्कर्ष और तमाम बातों पर चर्चा की जाएगी और उसके बाद जिस तरह से बात कही जाए तो इस बैठक में जब देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यानी अपने पदाधिकारियों को, संगठन के पदाधिकारियों को जो है वो मंत्र देंगे, किस तरह से चर्चा करेंगे, इस पर सबकी निगाहें रहेंगी। उसके पहले अगर बात करें तो राजनीतिक प्रस्ताव जो है वो इस बैठक में पास किया जाएगा और उस राजनीतिक प्रस्ताव को जहां देश के जो है गृह मंत्री अमित शाह वो रखेंगे और किस तरह से उसके बाद जो है दो ऐसे मुख्यमंत्री हैं उस प्रस्ताव पर चर्चा करेंगे, अपना भाषण देंगे। राजनीतिक प्रस्ताव इसलिए क्योंकि साफ तौर से किस तरह से भारतीय जनता पार्टी में क्या-क्या बदलाव होने चाहिए, किस तरह से जो है वो आम जनता के लिए तमाम सुविधाओं को किस तरह से और जन उपयोगी बनाया जा सकता है, इसके साथ साथ किस तरह से जो बूथ ऐसे हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी विजय से दूर रही उसको कैसे मजबूत किया जा, जा सकता है, और उसके साथ अगर बात करें तो भारतीय जनता पार्टी कैसे ज़मीनी स्तर पर जो है वो अपने आप को खड़ा खड़ा महसूस करे, आम जन सहभागिता को कैसे मजबूत किया जाए। इसके साथ साथ जिन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं है वहां पर किस तरह से जो है स्ट्रेटजी अपनाई जाए और किस तरह से जो है वो भारतीय जनता पार्टी के संगठन के पदाधिकारी हैं वो किस तरह से जो है ज़मीन पर जा कर के सरकार की चाहे जन उपयोगी योजनाएं हों या इसके साथ साथ उन तमाम बातों को किस तरह से रखें, किस तरह से जो है ज़मीनी स्तर पर जो है मेहनत करनी है, उसको लेकर के राजनीतिक प्रस्ताव भी अपने आप में महत्वपूर्ण रहने वाला है। और उसके साथ अगर बात करें जब दो मुख्यमंत्री जो है इस विषय पर और भी अपना भाषण देंगे तो तमाम चीज़ें साफ होंगी कि आखिर क्या-क्या जो बीजेपी के इस कार्यकारिणी बैठक में मंथन के बाद क्या-क्या महत्वपूर्ण कदम हैं वो उठाए गए हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि सबकी निगाहें इस बैठक के माध्यम से जहां प्रदेश के प्रधानमंत्री पर लगी हुई हैं, क्योंकि जिस तरह से ये ऐसी बैठक है जहां पर स्वयं वो अपने संगठन के पदाधिकारियों को संबोधित करेंगे, तो इसमें ये खास रहने वाला है कि जिस तरह से लगातार पार्टी की छवि की बात कही जाए, एक तरफ जहां लगातार।
ओम, बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारी के लिए। आप बने रहिए हमारे साथ, अगली खबर पर भी आपसे अपडेट लेंगे। फिलहाल बढ़ते हैं आगे, रुख अगली जानकारी का करेंगे।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए जनतंत्र टीवी ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।